हेलो फ्रेंड्स, मैं सरिता स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल IGNOU वाला में। फ्रेंड्स, जो हमारी आज की क्लास है ये है MGPE013, ठीक है। ये एम ए सेकेंड ईयर वाले स्टूडेंट्स, उनका एक सब्जेक्ट है जो पॉलिटिकल साइंस से स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। आज की क्लास में हम MGPE013 के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं, ठीक है। इन इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस में वो क्वेश्चन होंगे जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर में भी कई बार आ चुके हैं, यानी कि रिपीटेड क्वेश्चन है, और वो क्वेश्चन जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम MGPE013 के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा दिया गया है कि नागरिक समाज को परिभाषित कीजिए। नागरिक समाज को परिभाषित कीजिए और उसके मुख्य तत्वों का वर्णन करो। सबसे पहले हमें क्या बताना है, नागरिक समाज क्या होता है ये बताना है, ठीक है। देखिए, जो नागरिक समाज है ये प्राचीन काल से ही चलता हुआ आ रहा है। कब से चल रहा है ये? प्राचीन काल से नागरिक समाज। क्योंकि देखिए पहले क्या होता था, प्राचीन काल में कोई सरकार या सत्ता तो होती नहीं थी, सरकार या सत्ता तो थी नहीं, लेकिन क्या था, नागरिक समाज था, नागरिकों का समाज देखा जाता था, ठीक है। नागरिक समाज का अर्थ, ठीक है, नागरिक समाज का अर्थ उन पहलुओं से माना जाता है, किससे माना जाता है? उन पहलुओं से माना जाता है जो राज्य और सरकार के दायरे में नहीं आते। किसमें नहीं आते? राज्य और सरकार के दायरे में नहीं आते। यानी कि नागरिक समाज ना ही तो सर, अ, सरकार के दायरे में आता है और ना ही राज्य के दायरे में आता है, बल्कि इसका अपोजिट होता है। क्या होता है कि ये जो राज्य है और सरकार है, ये दोनों ही नागरिक समाज के अंदर आते हैं। किस में आते हैं? ये दोनों ही नागरिक समाज के अंदर आते हैं, ठीक है। नागरिक समाज के अंदर आते हैं ये दोनों ही। देखिए, जब सबसे पहले तो कोई भी नागरिक समाज होगा, कौन होगा? नागरिक समाज होगा, ठीक है। नागरिक समाज होगा, नागरिक समाजों के समाजों के द्वारा ही तो क्या बनाया जाएगा? राज्य बनाया जाएगा, ठीक है। और जब राज्य बनेगा तो राज्य को चलाने के लिए भी तो अब सरकार चाहिए ना, तो उस राज्य के द्वारा ही क्या बनाया जाएगा, क्या बनाई जाएगी? सरकार बनाई जाएगी, ठीक है। राज्य के द्वारा ही सरकार बनाई जाएगी। तो इसीलिए नागरिक समाज राज्य और सरकार के दायरे में नहीं आता, बल्कि ये राज्य और सरकार ये दोनों ही नागरिक समाज के दायरे में आती हैं, ठीक है। क्लियर है। अब देखते हैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट तत्व, महत्वपूर्ण तत्व या घटक एक ही बात है, वो देखते हैं। देखिए, नागरिक समाज के लिए सबसे पहला और इम्पोर्टेंट जो तत्व बताया गया है वो है नागरिक समाज, वो है सॉरी गैर सरकारी संगठन।
गैर सरकारी संगठन। गैर सरकारी संगठन नागरिक समाज में एक बहुत ही बड़ी अहम भूमिका निभाते हैं, क्योंकि ये क्या करते हैं, गैर सरकारी संगठन नागरिक समाज के हितों के लिए कार्य करते हैं। किसके लिए? नागरिक समाज के हितों के लिए, उनके विकास के लिए, उनके संरक्षण के लिए, उनके उत्थान के लिए कार्य करते हैं। इसीलिए नागरिक, इसीलिए गैर सरकारी संस्थाएँ बनाई जाती हैं। ठीक है, दूसरा टॉपिक है हमारा महिला संगठन। देखिए, नागरिक समाज में महिला संगठन की भी बहुत बड़ी भूमिका होती है, क्योंकि एक समाज में महिलाओं के सशक्तिकरण पर जोर देना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। महिलाओं का उत्थान करना सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर किसी भी नागरिक को, सॉरी, किसी भी समाज को विकास करना है तो उसमें एक सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल किसका है? महिलाओं का। तो इसलिए महिला संगठन की भी स्थापना की जाती है। नेक्स्ट टॉपिक है किसान संगठन। ये संगठन केवल किसके लिए? कृषि से, कृषि से संबंधित किसानों के हितों की रक्षा करता है। ठीक है, किसानों के हितों की रक्षा करता है। किसानों से संबंधित जितनी भी समस्याएँ होंगी, ठीक है, उनको सुलझाने के लिए, उनके निपटान के लिए जितने भी कार्य किए जाएंगे वो किसके अंदर आएंगे? किसान संगठन के अंदर। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट बताया है मजदूर संगठन। ठीक है, श्रमिक संगठन। ये मजदूर संगठन वो होता है जो केवल मजदूरों के, मजदूरों के संरक्षण के लिए बात करता है। किसके लिए बात कर रहा है? केवल मजदूर संरक्षण की बात करता है। ये सारे संगठन वो हैं जो एक नागरिक समाज में बनाए जाते हैं, नागरिक समाज को बढ़ाने के लिए। ठीक है, मजदूर संगठन केवल किसके लिए बात करेगा? मजदूरों के लिए। नेक्स्ट होता है सहायता संगठन। तो नागरिक समाज में इन सब के अलावा कुछ ऐसे संगठन भी बनाए जाते हैं जो हर एक क्षेत्र में कार्यरत होते हैं, यानी कि जो हर एक क्षेत्र में व्यक्तियों की क्या करते हैं, सहायता करते हैं, उनके उत्थान के लिए, उनके विकास के लिए कार्य करते हैं, उनकी समस्याओं को सुलझाने के लिए या फिर उनकी समस्याओं के निपटान के लिए जो भी कार्य किए जाते हैं वो किन के द्वारा किए जाते हैं? सहायता संगठन के द्वारा। क्लियर? नेक्स्ट होता है हमारा तत्व सामूहिक संगठन। सामूहिक संगठन क्या होता है? ये किसी एक विशेष समूह के लिए बनाया गया होता है, जैसे किसी एक विशेष भाषा का संगठन, ठीक है, किसी एक विशेष जाति का संगठन। तो ये जो एक विशेष किसी एक इम्पोर्टेंट चीज के लिए जितने भी संगठन बनाए गए होते हैं उन्हें बोलते हैं सामूहिक संगठन। ये विशेष तौर पर सिर्फ इन्हीं कार्य, इन्हीं क्षेत्रों में अपने कार्य को करते हैं। नेक्स्ट है धार्मिक संघ संगठन। ये हर एक धर्म का, आप सभी को पता है कि भारत में हर एक धर्म के लोग रहते हैं, तो उन्हीं धर्म के लोगों द्वारा बनाए गए संगठन संगठन होते हैं जो क्या करते हैं, ये सिर्फ अपने अपने धर्मों का संरक्षण करने के लिए कार्य करते हैं।
ये धार्मिक संघ संगठन क्या करता है? ये सिर्फ अपने अपने धर्मों का संरक्षण करता है। जैसे कि एग्जाम्पल के थ्रू, जैसे हिंदुओं का संगठन, कौन कौन से संगठन हिंदुओं की रक्षा के लिए बनाए गए हैं, जैसे कि बजरंग दल, ठीक है, बजरंग दल, शिवसेना दल, ये सब क्यों बनाए गए हैं? शिवसेना दल, ये सब क्यों बनाए गए हैं? हिंदुओं की रक्षा के लिए। तो वो संगठन जो किसी एक धर्म की रक्षा करने के लिए बनाए जाते हैं, वो कौन सा संगठन है? धार्मिक संघ संगठन। तो एक नागरिक समाज में इनकी बहुत बड़ी अहम भूमिका है। अगर आपके एग्जाम में आते हैं कि नागरिक समाज किसे कहते हैं और उसके मुख्य तत्वों को या फिर घटकों को बताइए, तो ये सारे पॉइंट्स आप अपने एग्जाम में लिख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हीगल के सिद्धांत में राज्य और नागरिक समाज के बीच अंतर संबंध बताइए। जो ये हीगल है, जिन्हें हम हेगल के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, एग्जाम में अगर हीगल की जगह हेगल भी आ जाए तो दोनों एक ही व्यक्ति है। इन्होंने जो अपना सिद्धांत दिया था उसमें, उस सिद्धांत के अंदर राज्य और नागरिक समाज के बीच इन्होंने क्या संबंध बताए थे ये बताना है। ठीक है, हीगल ने देखिए, ये हीगल कौन थे? ये एक जर्मनी विचारधारक थे। ठीक है, जर्मनी विचारधारक। इन्होंने अपना एक सिद्धांत दिया था, सिद्धांत दिया था। उन्होंने उस सिद्धांत के अंदर क्या कहा था कि मनुष्य का राज्य के बिना कोई अस्तित्व ही नहीं है, राज्य के बिना मनुष्य का कोई अस्तित्व ही नहीं है, राज्य के बिना मनुष्य का अस्तित्व संभव नहीं है। इसका मतलब क्या है कि अगर मनुष्य का विकास है, मनुष्य को विकास करना है तो सबसे पहले उसके लिए क्या जरूरी है? राज्य है। अगर राज्य ही नहीं होगा तो मनुष्य का कहीं से कहीं तक कोई अस्तित्व ही नहीं है। अगर किसी मनुष्य को विकास करना है, विकास करना है तो सबसे पहले उसको क्या करना होगा? स्वतंत्रता चाहिए होगी। किसके अनुसार? हीगल के अनुसार। ये हीगल के सिद्धांतों की बात हो रही है कि हीगल ने अपने सिद्धांतों में कहा है कि अगर किसी व्यक्ति को विकास करना है तो सबसे पहले उसको क्या चाहिए? स्वतंत्रता चाहिए। और ये स्वतंत्रता उसको कब मिल सकती है? एक राज्य के अधीन रहकर, एक राज्य के अंदर रहकर, उसके नियमों का पालन करके, उसके नियमों का पालन करके ही व्यक्ति क्या कर सकता है? स्वतंत्रता की प्राप्ति कर सकता है। और जब उसको स्वतंत्रता की प्राप्ति होगी, दैट मीन्स उसका विकास होगा। तो इसीलिए उन्होंने अपने सिद्धांतों में कहा कि एक व्यक्ति को अपने विकास के लिए सबसे ज्यादा सर्वोपरि क्या होना चाहिए? राज्य होना चाहिए। ठीक है, अब देखते हैं कि इन्होंने समाज पर क्या, सॉरी, राज्य पर क्या विचार दिए थे। ये तो इनका सिद्धांत था कि इन्होंने अपने सिद्धांत में क्या कहा था। देखते हैं इन्होंने राज्य को लेकर क्या विचार दिए थे अपने सिद्धांतों में।
सबसे पहले तो हीगल ने राज्य को क्या करा था? सर्वोपरि रखा था, यानी कि मनुष्य से पहले, हर एक चीज से पहले उन्होंने राज्य को सर्वोपरि कहा कि सबसे ऊपर सर्वप्रथम कौन आना चाहिए? राज्य आना चाहिए, ठीक है। देन उसके बाद उन्होंने सेकंड पॉइंट में बताया कि यदि कोई व्यक्ति, यदि कोई व्यक्ति अपने अधिकारों को लेकर राज्य के खिलाफ कोई मतलब कोई भी मुद्दा उठाता है या फिर व्यक्ति के अधिकारों से राज्य पर कोई आंच आती है, ठीक है, व्यक्ति, व्यक्तियों के अधिकारों के जरिए अगर राज्य पर कोई आंच आती है तो उस व्यक्ति के अधिकारों को छीन लेना ही ज़्यादा उच्चतम होगा, अधिकारों को छीन लेना ही ज़रूरी है। यानी कि उनके कहने का मतलब है कि मनुष्य के अधिकार कोई मायने नहीं रखते हैं, अगर राज्य पर कभी भी कोई भी मुद्दा उठता है या फिर कोई भी आंच आती है तो व्यक्ति के अधिकारों को छीनना भी एक ठीक बात है, मतलब राज अधिकारों को भी व्यक्ति से छीन सकता है। क्योंकि इन्होंने क्या कहा था सर्वप्रथम कि राज्य सर्वोपरि होना चाहिए, सबसे ऊपर कौन होना चाहिए? राज्य, ठीक है। दूसरे पॉइंट में कहा कि अगर कोई व्यक्ति राज्य की सेवा करना चाहता है, क्या करना चाहता है? राज्य की सेवा करने के लिए हमेशा तैयार है, राज्य की सेवा के लिए हमेशा तत्पर रह रहा है, तो उसको हर एक अधिकार प्राप्त होने चाहिए, हर एक अधिकार, ठीक है। आप इन पॉइंट से समझ ही चुके होंगे कि हीगल जो थे ये व्यक्ति की स्वतंत्रता को बाद में देखते थे, सबसे पहले राज्य की स्वतंत्रता को सबसे ऊपर रखते थे कि अगर राज्य है तो व्यक्ति की स्वतंत्रता है, राज्य है तो व्यक्तियों के अधिकार हैं, अन्यथा व्यक्ति कुछ नहीं है, ठीक है। तो इन्होंने अपने राज्य के सिद्धांत दिए थे। नेक्स्ट उन्होंने किस चीज के दिए थे? नागरिक समाज पर। नागरिक समाज के लिए उन्होंने क्या सिद्धांत दिए? नागरिक समाज पर। देखिए नागरिक समाज के लिए इन्होंने क्या कहा कि राज्य, राज्य क्या है? समस्त तत्वों का स्रोत है, समस्त तत्वों का स्रोत है। इनके इस कथन से, इस कथन का ये अर्थ है कि राज्य जो है वो सारे ही तत्वों का स्रोत है, यानी कि अगर व्यक्ति को अधिकार मिल रहे हैं, स्वतंत्रता मिल रही है, हर एक चीज की फ्रीडम मिल रही है, तो वो किसके जरिए मिल रही है? राज्य के द्वारा। इसीलिए व्यक्तियों को राज्य की क्या करनी चाहिए? पूजा करनी चाहिए। हीगल ने राज्य को ईश्वर के समान बताया। किसके समान बताया? ईश्वर के समान। और इन्होंने अपने विचारों में कहा कि जिस प्रकार एक व्यक्ति देवता की पूजा करता है, अर्चना करता है, उसी तरह नागरिकों को भी राज्य की पूजा करनी चाहिए। पूजा का मतलब उसके नियमों का पालन करना चाहिए, तभी वो व्यक्ति क्या कर सकता है, समाज में रहकर विकास कर सकता है। क्योंकि फिर से वही बात आ रही है कि सबसे पहले कौन है? राज्य। अगर राज्य है तो तुम्हारे अधिकार है, स्वतंत्रता है, सारी फ्रीडम है, वरना कुछ नहीं है। तो ये अपने उन्होंने राज्य को लेकर और नागरिक समाज को लेकर अपने विचार दिए थे, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, स्वराज पर गांधी जी के विचार बताइए। ठीक है, स्वराज का मतलब क्या होता है? आज़ादी। स्वराज का मतलब आज़ादी। अब देखिए गांधी जी ने अपने विचारों में क्या कहा है कि आज़ादी सिर्फ 1947 में अंग्रेजों से जो तुम्हें आज़ादी मिली है तो इसका मतलब तुमने स्वराज की प्राप्ति कर ली है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गांधी जी के अनुसार कि तुम अंग्रेजों से आज़ाद हो गए हो तो इसका मतलब ये नहीं है कि तुमने स्वराज की प्राप्ति कर ली है। स्वराज की प्राप्ति करने के लिए गांधी जी ने क्या कहा है कि स्वराज की प्राप्ति के लिए व्यक्ति को क्या करना होगा, सबसे ऊपर सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले अपने आप पर शासन करना होगा, अपने आप में आज़ाद होना होगा। ठीक है, गांधी जी ने कहा अगर तुम्हें स्वराज की प्राप्ति चाहिए तो सबसे पहले तुम्हें अपने आप में आज़ाद होना होगा। और तुम लोग अपने आप में आज़ाद कैसे हो सकते हो? सबसे पहले तो खुद स्वशासन करना होगा। क्या करना होगा? खुद ही स्वशासन करना होगा, यानी कि व्यक्ति का खुद पर ही शासन होना चाहिए, उस पर किसी व्यक्ति का, किसी राज्य का, देश का या बाहरी देश का कोई भी शासन नहीं होना चाहिए, व्यक्ति का खुद पर शासन होना चाहिए। दूसरा उन्होंने क्या कहा, व्यक्ति आत्म नियंत्रण होना चाहिए। ठीक है, सेल्फ कंट्रोल होना चाहिए। अगर एक व्यक्ति आत्मनियंत्रण है तो वो क्या कर सकता है, स्वराज की प्राप्ति कर सकता है। देन उसके बाद उन्होंने क्या बताया कि व्यक्ति को स्वराज की प्राप्ति करने के लिए क्या करना होगा, अपनी इच्छाओं और अपनी गलत लालच, गलत लालसाओं पर रोक लगानी होगी, गलत लालसाओं पर रोक लगानी होगी, गलत लालसाओं पर रोक लगानी होगी, तभी वो क्या कर सकता है, स्वराज की प्राप्ति कर सकता है। और नेक्स्ट पॉइंट में उन्होंने क्या बताया, स्वराज की प्राप्ति के लिए आत्मनिर्णय, व्यक्ति को क्या बनना होगा, आत्मनिर्णय बनना होगा। मीन्स उसके खुद के फैसले वो खुद लेगा, उसके फैसले कोई अन्य व्यक्ति या उसके फैसलों में किसी राज्य को, देश को या किसी भी बाहरी व्यक्ति या देश को बोलने का कोई हक नहीं होना चाहिए। उसको अपने फैसले लेने का हक खुद होना चाहिए। मीन्स व्यक्ति खुद आत खुद क्या होना चाहिए, आत्मनिर्णय होना चाहिए। अगर व्यक्ति इन सब चीज़ों के साथ खुद अपने आप में आज़ाद है तभी वो व्यक्ति क्या कर सकता है, स्वराज की प्राप्ति कर सकता है। तो ये गांधी जी ने अपने स्वराज की अवधारणा में ये पॉइंट्स बताए थे। ठीक है, तो स्वराज की प्राप्ति में गांधी जी के ये विचार थे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, गैर सरकारी संगठन क्या है?
इसके कार्य और इसकी भूमिका को बताइए। सबसे पहले ये बताना है गैर सरकारी संगठन क्या होता है। गैर सरकारी संगठन क्या है? गैर सरकारी संगठन एक ऐसी नीति है जिसमें सरकार की कोई भागीदारी नहीं होती। सबसे पहले क्या होता है पॉइंट्स कि इसमें सरकार की कोई भी भागीदारी नहीं होती, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट में ये जो गैर सरकारी संगठन होते हैं ये मेरे और आप जैसे लोगों द्वारा बनाए गए ही संगठन होते हैं, ठीक है। कैसे लोग बना रहे हैं इसको? आम जनता द्वारा बनाए गए संगठन होते हैं, आम जनता द्वारा बनाए गए संगठन, ठीक है। इनका मुख्य उद्देश्य बनाए गए संगठन, इनका मुख्य उद्देश्य होता है कि लोगों के हितों की रक्षा करना, उनका संरक्षण करना, लोगों के सुख दुख की, सुख दुख में मतलब उनका हाथ बटाना और उनकी समस्याओं का निपटान करना। ये सब कौन करता है? गैर सरकारी संगठन, ठीक है। ये जो गैर सरकारी संगठन होते हैं लोगों की हितों की रक्षा करते हैं, उनकी समस्याओं को सुलझाते हैं और विकास करने में मदद करते हैं, ठीक है। लेकिन ये कहीं ना कहीं, ये अभी बनाए किसके द्वारा है? आम जनता द्वारा, लेकिन ये कहीं ना कहीं सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त भी होते हैं, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त, ठीक है। मीन्स ये बनाए तो आम जनता द्वारा गए हैं, लेकिन ये सरकार की नज़रों में भी होते हैं, मतलब कि हाँ इस प्रकार का एक सरकारी संगठन, गैर सरकारी संगठन है। जितने भी ये गैर सरकारी संगठन होते हैं ये क्या होता है, सरकार की नज़रों में होते हैं, तो इसीलिए ये क्या होते हैं, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त भी होते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि गैर सरकारी संगठन जो होते हैं इनके कार्य क्या होता है, इनकी कार्य पूछे या फिर इनकी भूमिका या फिर इनकी महत्वता, एक ही बात है, ठीक है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब इसके कार्य देखते हैं, ठीक है। कार्य क्या होते हैं गैर सरकारी संगठनों के? गैर सरकारी संगठनों का सबसे पहला कार्य क्या होता है? जनता के हितों की रक्षा करना। क्या काम होता है? जनता के हितों की रक्षा करना। अब देखिए जनता के हितों की रक्षा करना, और ये काफी सारे फील्ड में काम करते हैं, जरूरी नहीं है कि सिर्फ ये जनता के लिए ही कार्य करते हैं। ये किस किस चीज में काम करते हैं? पर्यावरण सुरक्षा के लिए, पर्यावरण संरक्षण के लिए, ठीक है, स्वास्थ्य संरक्षण के लिए, स्वास्थ्य संरक्षण के लिए, शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। तो ये मतलब कि जहाँ पर भी लोगों के हितों की बात आती है, लोगों के संरक्षण की बात आती है, ये उस हर एक फील्ड में क्या करते हैं, गैर सरकारी संगठन अपनी भूमिका निभाते हैं। कुछ ऐसे संगठन भी होते हैं जिनमें ये अपना काम, जिनमें ये अपनी भूमिका निभाते हैं, जैसे कि महिला संगठन देखने के लिए मिलता है, महिला संगठन, जिसमें कि गैर सरकारी संगठनों की अहम भूमिका होती है, ठीक है। शिक्षा संबंधी संगठन, शिक्षा संबंधी संबंधी संगठन और मजदूर संगठन, मजदूर संगठन, ठीक है। नेक्स्ट आता है किसान संगठन, किसान संगठन, और नेक्स्ट आता है चिकित्सा संगठन। कौन सा है? चिकित्सा संगठन। मीन्स ये गैर सरकारी संगठन जो होते हैं, ये काफी ऐसे अन्य अलग से भी संगठन बनाए गए होते हैं जिनमें भी ये कार्य करते हैं। इनके साथ साथ ये इनमें भी अपनी भूमिका को निभाते हैं, इनमें भी अपना योगदान देते हैं। तो गैर सरकारी संगठन क्लियर हुआ कि ये इसमें सरकार की पहली बात तो कोई भूमिका नहीं होती है, ठीक है। ये मेरे और आप जैसे लोगों द्वारा बनाई गई ही संगठन होते हैं। क्यों बनाए जाते हैं ये? लोगों की रक्षा के लिए। इसका एक सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या होता है? सबसे इम्पोर्टेंट काम एक इसका ये देखा जाता है कि ये जनता, सॉरी, कि ये सरकार का ध्यान, कि ये सरकार का ध्यान जनता के उन लोगों तक पहुंचाती है जहां तक कि जनता अभी तक या तो पहुंच ही नहीं पाई है उन लोगों तक, या फिर जनता जानबूझकर भी, सॉरी, या फिर सरकार जानबूझकर भी उन जनता को क्या कर रही है, इग्नोर कर रही है। तो इनका इम्पोर्टेंट काम एक यही होता है कि जनता की समस्याओं को सरकार तक पहुंचाना। भाई या तो सरकार अभी वहां तक पहुंची नहीं हुई उस समस्या तक, या फिर सरकार उस समस्या तक पहुंचने के बावजूद भी क्या कर रही है, इग्नोर कर रही है। तो उन मुद्दों तक क्या ये गैर सरकारी संगठन क्या करते हैं, अपनी भूमिका निभाते हैं। यानी कि गैर सरकारी संगठन जो होते हैं वो जनता और सरकार के बीच की एक महत्वपूर्ण जंजीर भी, कड़ी भी मानी जाती है। ठीक है, क्लियर है कि गैर सरकारी संगठन क्या होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि नागरिक समाज की शास्त्रीय धारणा स्पष्ट कीजिए। नागरिक समाज की शास्त्रीय धारणा स्पष्ट कीजिए। देखिए जो नागरिक समाज की शास्त्रीय अवधारणा है, इसका विकास किसने किया था? अरस्तु ने इसका विकास किया था। ठीक है, किसने विकास किया था? अरस्तु ने, जो कि कौन था? प्लेटो का शिष्य। प्लेटो का शिष्य था। उसी ने क्या किया था? शास्त्रीय धारणा का विकास किया था। ठीक है, अरस्तु का कहना था कि समाज और राज्य इन दोनों के बीच में ही समानता नहीं होनी चाहिए। उनका उद्देश्य है सिर्फ समाज या राज्य, इन दोनों के बीच की समानता जरूरी नहीं है, समानता ही जरूरी नहीं है, बल्कि राजनीतिक और सामाजिक, राजनीतिक और सामाजिक मुद्दों में भी समानता होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, सामाजिक मुद्दों में भी समानता होनी ज़रूरी है। तो इन्होंने अपने नागरिक समाज की धारणा में सबसे पहला पॉइंट ये कहा था कि ज़रूरी नहीं है कि एक समाज और राज्य के बीच में ही समानता हो, बल्कि राजनीतिक और सामाजिक मुद्दों में भी बीच में क्या होनी चाहिए, समानता होनी चाहिए। देखिए, इन्होंने कई सारी अपने इस धारणा में कई सारे मुद्दों को उठाया था, जिसमें कि सबसे बड़ा मुद्दा था समितियों का मुद्दा। किस चीज़ का मुद्दा? समितियों का मुद्दा। इनके अनुसार समाज में कई सारी समितियां बनाई जाती हैं जो कि अलग-अलग प्रकार के लिए बनाई जाती हैं। ठीक है, किस लिए बनाई जाती हैं वो समितियां? अलग-अलग मुद्दों के लिए बनाई जाती है और उन समितियों में राज्य सबसे ज़्यादा अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि ये जो समितियां बन रही है किसके लिए बन रही है? राज्य को बढ़ा बढ़ावा देने के लिए, राज्य के लोगों को विकास करवाने के लिए तो समितियां बनाई जाती हैं। और क्यों बनाई जाती हैं? एक अच्छे उद्देश्य के लिए। तो इन्होंने अपने अपनी धारणा में कहा कि जो समितियां बनाई जाती हैं ये राज्य के लिए बनाई जाती हैं और राज्य के जो उद्देश्य होते हैं वो कैसे होते हैं? अच्छे उद्देश्य होते हैं। ठीक है, अरस्तु ने कहा कि अगर अच्छा जीवन चाहिए, एक अच्छा जीवन अगर तुम्हें चाहिए तो सबसे पहले राज्य को सर्वोपरि रखना होगा, राज्य को सर्वोपरि, राज्य को सबसे ऊपर रखना होगा। अभी आपने हीगल के विचार पढ़े थे, हीगल के विचारों में भी राज्य को सबसे ऊपर रखा गया था और अरस्तु के विचारों में भी राज्य को सर्वोपरि रखा है। लेकिन इन्होंने क्या कहा है कि राज्य को सबसे ऊपर तो रखना चाहिए, अगर राज्य किसी भी तरीके से मानव अधिकारों का हनन करता है, क्या करता है, मानव अधिकारों को छीनता है या मानव की समस्याओं को नहीं समझता है, तो फिर राज्य का कोई अस्तित्व ही नहीं है। मीन्स राज्य का तो कोई मतलब ही नहीं होगा, राज्य का कोई अस्तित्व ही नहीं है। ठीक है, क्योंकि इन्होंने क्या कहा है कि जब एक नागरिक समाज होता है, अभी आपने पहले क्वेश्चन में भी ये चीज़ देखी थी कि जब एक नागरिक समाज होगा उसी के द्वारा ही तो राज्य बनाया जा रहा है, कोई राज्य के द्वारा तो नागरिक समाज नहीं बनाया जा रहा ना, नागरिक समाज के द्वारा ही राज्य बनाया जा रहा है। और जब राज्य ही नागरिकों के हितों की रक्षा नहीं करेगा, उनके अधिकारों को नहीं देखेगा, तो फिर इस राज्य का क्या मतलब है? उसका तो कोई मतलब ही नहीं है, राज्य का तो कोई मतलब ही नहीं है, उसका कोई अस्तित्व ही नहीं होना चाहिए। ये ही, ये इन्होंने अपने विचारों में कहा था। लेकिन इसी के साथ साथ अरस्तु ने अपने विचारों में एक चीज और कही थी, अभी तो ये मानव अधिकारों के यानी कि नागरिकों के पक्ष में था, अब इन्होंने राज्य के पक्ष में भी एक बात बोली है कि अगर कोई व्यक्ति ये कहता है कि मुझे राज्य की आवश्यकता नहीं है, तो वो व्यक्ति या तो वो ईश्वर है या फिर वो व्यक्ति कौन है, जानवर है। अरस्तु के अनुसार व्यक्ति जिस तरीके से नागरिक समाज राज्य, नागरिक समाज के द्वारा राज्य बनाया गया है, यानी कि राज्य को नागरिकों की आवश्यकता है, उसी तरीके से नागरिकों को भी राज्य की आवश्यकता होनी चाहिए। अगर फिर भी कोई व्यक्ति ये कहता है कि मुझे तो राज्य की आवश्यकता है ही नहीं, तो वो व्यक्ति उनके अनुसार या तो वो ईश्वर है या जानवर है, क्योंकि ईश्वर को ही राज्य की, राज्य से कोई मतलब नहीं है, कौन राज्य कौन देश उसको कोई मतलब नहीं है, या फिर जानवर पशु जिसे कि कोई राज्य देश किसी चीज से मतलब नहीं है। तो उन्होंने राज्य के पक्ष में और विपक्ष में, नागरिक समाज के पक्ष और विपक्ष दोनों में ही अपने विचार दिए थे। ठीक है, क्लियर है ये क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फांसीवाद पर निबंध लिखिए। देखिए ये फांसीवाद क्या है, ये फांसीवादी शब्द जो है ये है, ये फांसीवादी शब्द अंग्रेजी के फैसिज्म शब्द से बना है। किससे बना है? अंग्रेजी के फैसिज्म शब्द से, फैसिज्म शब्द से बना है। ठीक है, फैसिज्म शब्द से बना है, जो कि लैटिन भाषा के, किसके? लैटिन भाषा के, लैटिन भाषा के फैसियो शब्द से मिलकर बना है। ठीक है, देखिए फांसीवादी शब्द क्या है, फैसिज्म का हिंदी अनुवाद है, यानी कि इंग्लिश में इसको फैसिज्म बोलते हैं, और ये लैटिन भाषा के फैसियो शब्द से बनकर बना है, जिसका मतलब क्या होता है, लकड़ियों का गट्ठर। क्या होता है? लकड़ियों का गट्ठर या फिर कुल्हाड़ी। ठीक है, अब देखिए लकड़ियों का गट्ठर या फिर कुल्हाड़ी। लकड़ियों का गट्ठर क्या होता है? एकता का प्रतीक माना जाता है। किसका प्रतीक? एकता का प्रतीक। और कुल्हाड़ी किसका प्रतीक माना जाता है? शांति का प्रतीक। ठीक है, तो आप फैसिज्म फांसीवादी शब्द को समझे तो ये जो फांसीवादी शब्द था ये इस तरीके से इसकी उत्पत्ति हुई थी, और ये इसकी जो स्टार्टिंग की गई थी फांसीवादी, इसकी स्टार्टिंग कब गई थी? की गई थी nineteen ninety one, ninety, nineteen nineteen के बाद, प्रथम विश्व युद्ध के बाद हमें फांसीवादी विचारधारा देखने के लिए मिली थी। इस विचारधारा के अंदर क्या था? इस विचारधारा के अंदर मनुष्य की स्वतंत्रता को पीछे बल्कि राज्य की शक्तियों को सबसे ऊपर रखा जाता था। क्या होता था इसमें? मानव स्वतंत्रता को पीछे और राज्य की शक्तियों को ऊपर।
राज्य की शक्तियों को ऊपर रखा जाता था। तो इसी तरीके की ये फांसीवादी विचारधारा थी, ठीक है। इसका, इसकी एक कंटेंट वीडियो मैंने चैनल पर पहले से अपलोड की हुई है, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस वीडियो के थ्रू आप इस क्वेश्चन को अच्छे से क्लियर कर सकते हैं, उसमें सब कुछ है एकदम डीपली में, ठीक है। तो आप इस क्वेश्चन को क्लियर करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैश्विक नागरिक समाज और स्थानीय नागरिक समाज के बीच अंतर बताइए। किसके बीच में? वैश्विक नागरिक समाज, वैश्विक नागरिक समाज और दूसरा है स्थानीय नागरिक समाज, स्थानीय नागरिक समाज। जैसे कि आप सभी को पता है, आज वैश्वीकरण ने पूरे देश भर में अपने पैरों को इतनी अच्छी तरीके से फैला लिया है कि आज हर एक देश अपने विकास के लिए, हर एक देश अपने विकास के लिए सिर्फ एक ही नीति को अपनाता है। कौन सी नीति? वैश्वीकरण की नीति। आज हर एक देश बिना किसी रोक टोक के, बिना किसी प्रतिबंध के दूसरे देश के साथ क्या कर रहा है? व्यापार कर रहा है। वैश्वीकरण तो आप सभी जानते हैं। डेफिनेशन के थ्रू बताऊं तो जब एक देश अन्य किसी दूसरे देश के साथ बिना किसी रोक टोक के वस्तुओं का, सेवाओं का या व्यक्तियों का आदान प्रदान करता है, मीन्स लेन देन करता है, उसी प्रोसेसर को क्या कहा जाता है? वैश्वीकरण कहा जाता है, ठीक है। देखिए, इस देश, एक देश है, एक कंट्री है, इसने इसके साथ व्यापार किया, इस कंट्री ने किसी दूसरी कंट्री के साथ व्यापार किया, इसी तरीके से हर कंट्री दूसरी कंट्री के साथ क्या कर रही है? व्यापार कर रही है, ठीक है। तो इसी एक कंट्री दूसरी कंट्री के साथ व्यापार कर रही है तो ये कंट्री आपस में क्या हो रही है? जुड़ रही है, संबंध बना रही है। इसी प्रोसीजर को क्या कहा जाता है? विश्व एकता, ठीक है। जब एक कंट्री दूसरी अन्य कंट्रियों के साथ इसी तरीके से हर कंट्री इस प्रोसीजर को जब अपनाती है तो उसी को क्या कहा जाता है? विश्व एकता के नाम से भी जाना जाता है। तो जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि वैश्वीकरण का आज कितना ज़्यादा प्रचलन हो रहा है, कितनी ज़्यादा वैश्वीकरण की नीतियाँ देखने के लिए मिल रही हैं। तो ये जो वैश्विक नागरिक समाज होता है ये वैश्वीकरण लेवल पर ही काम करता है। वैश्वीकरण लेवल यानी कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काम करते हैं, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नागरिक ये वैश्विक नागरिक समाज काम करता है। और इनका काम क्या होता है? एक देश से दूसरे देश में जाना, एक देश से दूसरे देश में वस्तुओं का, सेवाओं का या फिर किसी भी चीज़ का आयात निर्यात करना, वो ये सब इनका कार्य होता है। तो उन्हीं को क्या बोला जाता है? वैश्विक नागरिक समाज, जो वैश्वीकरण की स्थिति को दर्शाते हैं, वैश्वीकरण की स्थिति के अंतर्गत कार्यरत होते हैं। दूसरा होता है नागरिक, स्थानीय नागरिक समाज। ये समाज के लोगों समाज के लोगों के समूह को ही क्या कहा जाता है? स्थानीय नागरिक समाज। किसी भी देश के, इनका मुख्य कार्य क्या होता है? किसी भी देश के या राज्य के अंदर रहकर ही कार्य करना। अभी ये जो हमारा वैश्विक वैश्विक नागरिक समाज थे, ये तो देश विदेश जाकर काम कर रहे हैं। कहाँ जाकर काम कर रहे हैं? कभी इस देश में, कभी दूसरे देश में, मीन्स देश विदेशों में जाकर कार्य कर रहे हैं। लेकिन स्थानीय नागरिक, जैसे हम नागरिक हैं, अपने एक ही स्थान पर रह रहे हैं, तो हम कौन हुए? स्थानीय नागरिक हुए, ठीक है। हम एक ही माहौल में रह रहे हैं, हमारा ऐसा काम नहीं है ना आज इस देश में जाना दूसरे देश में जाकर बड़े लेवल पर व्यापार करना, ऐसा काम नहीं है, ठीक है। तो हम जैसे नागरिकों को क्या कहा जाएगा? स्थानीय नागरिक समाज, ठीक है। हमारे समाज को स्थानीय नागरिक समाज, जो कि हम किसी भी एक देश या राज्य के अंदर ही रहकर कार्य करते हैं, ठीक है, उन्हें क्या कहा जाता है? स्थानीय नागरिक समाज। तो इस तरीके से आपको इन दोनों के अंदर ही अंतर स्पष्ट करना है। क्लियर है? बहुत ही इजी क्वेश्चन है, आसानी से कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन समझ आए होंगे, क्लियर हुए होंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। Thank you.